जैसे तैसे corona संक्रमण से थोड़ी सी कमी को देखते हुए इंसान ने चैन की सांस ली थी कि और एक बर्ड फ्लू महामारी मुंह बाहे खड़े है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार सावनेर शहर से सटे भोपाल मोपा बाईपास पर सावनेर शहर से मात्र दो किलोमीटर की दूरी पर किसी अज्ञात व्यक्ति लगभग तीन चार सौ मरी हुई मुर्गियां रात के अंधेरे में रास्ते के बगल में फेंक कर फरार हो गया। सुबह की सैर पर नियमितता से जाने वालों को रास्ते पर उठती दुर्गंधी तथा बगल में आवारा कुत्तों द्वारा उक्त मरी हुई मुर्गियों के लिए आपस में झगड़ते देख उक्त घटना उजागर होने से हड़कंप मच गया, किंतु परंतु के कायस लगाए जाने लगे। उक्त घटना की सूचना हमारे स्थानिक संवाददाताओं को लगते ही उन्होंने घटनास्थल पर पहुंचकर घटना की गंभीरता को देख सावनेर तालुका स्वास्थ्य विभाग तथा सावनेर के थानेदार अशोक कोहली को उक्त घटना की जानकारी देकर उक्त मरी हुई मुर्गियों को उचित तरह से इंतजाम किया जाए ताकि उनसे शहर के मानवीय जीवन पर कोई असर न हो, ऐसा निवेदन किया। रास्ते पर फेंकी गई मुर्गियां अगर बर्ड फ्लू संक्रमण से मरी है तो इन मरी हुई मुर्गियों पर ताव मारते कुत्तों द्वारा यह संक्रमण शहर में पहुंचकर सावनेर शहर में बर्ड फ्लू फैलने का खतरा मंडरा रहा है। साथ ही सावनेर शहर के चिकन और मछली व्यवसायी द्वारा शहर के मध्य से बहने वाली कोला नदी के पुलिया पर से दिन भर के व्यवसाय के मुर्गियों के मांस के लोथड़े सीधे तौर से नदी में फेंके जा रहे हैं, जिससे पुलिया पर मुर्गियों के मांस के लोथड़े तथा पंख बिखरे पड़े रहते हैं, जिससे पुलिया पर हमेशा ही आवारा कुत्तों का आतंक रहता है। तो वही कुछ दिनों पहले इसी जगह हुई एक दुर्घटना में एक बालक की मौत को भी इस विषय से जोड़ा जा रहा है। तो वही नगर प्रशिक्षण के स्वास्थ्य विभाग के लचर कार्यप्रणाली फिर उजागर होकर सर्वत्र किरकिरी हो रही है। ज्ञात हो कि जिस पुलिया पर से ये मांसों के लोथड़े नदी में फेंके जाते हैं, वो सावनेर शहर के दो भागों को जोड़ने वाला पुलिया तथा पुलिया के दोनों तट पर सारस्वत पब्लिक स्कूल, कला वाणिज्य महाविद्यालय, आईटीआई तथा बस्तियां है। उक्त पुल पर से रोजाना हजारों लोग आवागमन करते हैं और साथ ही जानलेवा बर्ड फ्लू के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सावनेर नगर प्रशासन की ओर से शहर में चिकन सेंटर चलाने वालों पर कठोर कार्रवाई हो, ऐसी मांग की जा रही है। BCN news के लिए सावनेर से किशोर धुंडेले की रिपोर्ट।